नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh की इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। युवा साथियों, जैसा कि हम जानते हैं कि अब परीक्षाएँ बहुत नज़दीक हैं। जो बच्चे first year, second year, final और पीजी की कक्षाओं में अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, वो परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ घबराए हुए भी हैं। और ख़ासतौर पर जो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के बच्चे हैं, उनमें ये घबराहट ज़्यादा देखी जा रही है। सामान्य तौर पर बच्चे इस तरह के प्रश्न करते हैं कि हम तैयारी कैसे करें और इतिहास जैसे विषय को याद कैसे करें। आज मैं थोड़ी सी चर्चा आपसे करूँगा कि किस प्रकार से आपको अपने परीक्षा का टाइम टेबल बना लेना चाहिए और घबराने से काम नहीं चलेगा, इसे फेस करना है, क्योंकि जीवन में कई तरह के एग्जाम हमें देना है, कई तरह की चुनौतियाँ हमारे सामने आनी है और इन सब के लिए तैयार होने के लिए हमें इन चुनौतियों से सामना करना आना चाहिए। तो जो बच्चे इस बार इंटर करने के बाद फर्स्ट ईयर की कक्षा में आए, BA, BSc, BCom, BHSc, BBA, BCA, उनके लिए सारा माहौल एकदम से नया है। जो सेकंड ईयर के बच्चे हैं उनके लिए तो एक बार को इस तरह के एग्जाम से वो गुजर चुके हैं तो वो यूज टू हो गए हैं, लेकिन फर्स्ट ईयर के बच्चों में ज़्यादा घबराहट देखी जा रही है। तो आपके लिए सबसे बढ़िया सलाह यही है मेरी ओर से कि आप जो भी विषय लिए हैं, मेजर माइनर के रूप में या इलेक्टिव विषय के रूप में, उस सभी को पूरी तन्मयता से तैयार करें, समझकर पढ़ने की कोशिश करें और लिखकर याद करने की कोशिश करें। कैसे? जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो मन है वो चंचल है। हम जब पढ़ने बैठते हैं तो हमारा ध्यान जो है वो कहीं और चला जाता है और आ, हम देखते हैं कई सारे इस तरह की व्यवस्थाएँ, चाहे वो टीवी है, ये हमारा मोबाइल सेट है, या अपना कंप्यूटर है, अपने मित्र हैं, परिवार में शादी ब्याह का माहौल है, मेले ठेले का माहौल है, इन सब में हमारा ध्यान उचटता है या बटता है। ऐसे में हमें अपने टाइम टेबल को खास तौर पर विशेष रूप से तैयार कर लेना चाहिए, क्योंकि TIME MANAGEMENT परीक्षा की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण है। आज मैं इसी के संबंध में चर्चा करूँगा, अलग से कोई बात नहीं। आप जब अध्ययन करें तो आपकी जैसे पाँच यूनिट डिवाइड हैं एक एक पेपर की, हर पेपर जो भी आप तैयार कर रहे हैं तो आप उसको इस ढंग से पढ़ें, मन से पढ़ें, तब तक उसको ना छोड़ें चैप्टर को जब तक वो आपको कंप्लीट समझ में ना आए। और जब वो आपके समझ में आ जाए क्वेश्चन, उसके बाद उसको किताब को बंद करने के बाद उसे लिख कर देखें कि आप उस क्वेश्चन में कितने जानते हैं और जिन चीजों को आप भूल रहे हैं उनको फिर से मिलाएँ और अंडरलाइन करें।
इस तरह का आप जब दो तीन बार प्रयास करेंगे तो आपको जो क्वेश्चन है वो समझ में भी आएगा और लंबे समय तक याद भी रहने वाला है। क्योंकि अब समय बिल्कुल नहीं है, हम जनवरी माह में चल रहे हैं और मार्च और अप्रैल में आपकी परीक्षाएँ होने वाली हैं। और यदि हम नौ पेपर की दृष्टि से देखें, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति को नौ पेपरों में जाना है, मेजर के दो, माइनर और इलेक्टिव के एक एक, चार पेपर हुए, और फाउंडेशन के दो, जिसमें दो दो पेपर हमें पढ़ने हैं, हिंदी, अंग्रेजी और योगा व्यायाम, और तो दो ये हो गए, छह हो गए। उसके बाद वोकेशनल कोर्स का एक पेपर है, प्रोजेक्ट का एक पेपर है। तो इस तरीके से आपको लगभग नौ पेपरों की तैयारी करनी है और नौ पंजे पैंतालीस यूनिट हो जाती हैं आपको। एक एक पेपर में यदि हम पाँच यूनिट मान के चलते हैं तो पैंतालीस यूनिट। और यदि हम टोटल एक यूनिट से दो क्वेश्चन भी याद करते हैं, जबकि आपको परीक्षा में नौ क्वेश्चन करने के लिए आएँगे, अठारह क्वेश्चन पूछे जाएँगे। पिछले वीडियो में मैंने वो सारी व्यवस्था बताई है कि किस प्रकार का आपका पैटर्न रहने वाला है, किस तरह से आपके क्वेश्चन आएँगे। अति लघु उत्तरी, very short answer, short answer, लघु उत्तरी और लॉन्ग आंसर। और इन सब में जो है शब्द सीमा दी गई है। हमें इस चीज का विशेष ध्यान रखना है पढ़ते पेपर देते समय, याद करते समय कि हम शब्द सीमा पर ध्यान दें। अब हमें एक ही कॉपी मिलती है, कोई सप्लीमेंट्री कॉपी नहीं मिलती, और उसी एक कॉपी में हमें अपना सारा पेपर सॉल्व करना है। तो यदि आपसे किसी क्वेश्चन में पचास शब्द के बारे में लिखना है आपको किसी क्वेश्चन का आंसर, तो आपको पचास या बहुत से बहुत दस पांच शब्द ऊपर नीचे हो सकते हैं। और यदि 200 शब्दों में पूछा है तो 200 शब्दों में लिखें, और यदि 500 में पूछा है तो 500 में लिखें। हम बेमतलब में कई बार ये देखते हैं, देखने में प्राय ये आता है जब हम वैल्यूएशन करने बैठते हैं तो जिस क्वेश्चन को हम 50 शब्दों में पूछना चाहते हैं, जिसका आंसर हमें 50 शब्दों में चाहिए, उसमें जो विद्यार्थी है वो लिख रहा है 500 शब्द, और जिसमें हमें 500 शब्दों में आंसर की अपेक्षा है उसमें विद्यार्थी आधे पेज में 50 शब्दों में या 100 शब्दों में उस आंसर को खत्म कर देता है। ऐसे में आपको नंबर जो है वो पूरे नहीं मिलते। अब हम क्रेडिट सिस्टम के माध्यम से पढ़ाई कर रहे हैं, सीबीसीएस, और इसमें अब अंक भी उसी प्रकार से आपको मिलते हैं। इस बार जो रिजल्ट रहा है, मैंने क्रेडिट पॉइंट के बारे में भी एक वीडियो बनाया था, इसमें आप देख सकते हैं बहुत सारे बच्चे परेशान थे, और चूंकि नया सिस्टम था, पहली बार था, तो जानकारी भी लोगों को नहीं थी। लोगों के उन्नीस पॉइंट समथिंग इतने क्रेडिट रहे और वो सब में पास होने के बाद भी फेल हो गए। तो ये सारी व्यवस्था क्यों हुई? क्योंकि हमने गंभीरता से उन विषयों को लिया नहीं। हमने, क्योंकि विश्वविद्यालय की परीक्षा का अनुभव भी नहीं होता है फर्स्ट ईयर के विद्यार्थी को, और उन्होंने थोड़ा लाइट वेट में भी लिया, उसको बहुत हल्के में लिया, क्योंकि स्कूल में जो कसावट रहती है उस तरह का महाविद्यालय में या यूनिवर्सिटीज में माहौल नहीं होता। एक स्वतंत्रता एकदम मिलती है बच्चे को, तो वो उसमें खो जाता है, जबकि हमें उसमें खोना नहीं है, हमें उस स्वतंत्रता को अपने लिए इस्तेमाल करना है। तो आप पढ़ाई करें, इस तरह से करें कि पांचों यूनिट पढ़ें, और एक यूनिट से कम से कम चार क्वेश्चन आप ज़रूर तैयार करें, क्योंकि एक शॉर्ट, एक लॉन्ग आंसर आपके लिए लिखने आएगा लगभग, यानी वेरी शॉर्ट और शॉर्ट आंसर या लॉन्ग आंसर मिला के नौ क्वेश्चन आपको लिखने हैं। तो इस प्रकार से आपको एक यूनिट से कम से कम दो क्वेश्चन लिखने आएँगे और उस हिसाब से आपको कम से कम चार क्वेश्चन एक यूनिट से ज़रूर याद करना चाहिए, पढ़ना चाहिए, समझ के पढ़ना चाहिए, जिससे आप उसे आसानी से लिख सकें। किसी भी प्रकार की परेशानी से बचने के लिए आपको टाइम टेबल पहले सेट करना चाहिए, क्योंकि प्रायः हम देखते हैं कि हमारा जो 24 घंटे में से आधा समय तो सोने में निकल जाता है, खाने पीने में और दैनिक दैनिक कार्यों में भी कुछ समय निकल जाता है। और अगर हम टोटल मिला के देखें तो हम पे पढ़ाई के लिए एक 24 घंटे में से मुश्किल से पाँच या छः घंटे बचते हैं। और यदि इन पाँच या छः घंटे का हमने पूरा सही तरीके से इनको यूज़ कर लिया तो हम परीक्षा में अव्वल दर्जे से पास हो सकते हैं। हम ए प्लस श्रेणी भी ला सकते हैं। ए प्लस ग्रेड जो है वो हमारी आ सकती है। ग्रेडिंग सिस्टम में अब आपका रिज़ल्ट आएगा, अब आपको अंक सूची नहीं मिलेगी, ग्रेड लिस्ट मिलेगी। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि पहले वर्ष आपको जो अंक अंक ग्रेड लिस्ट मिलेगी उसमें लिखा होगा कि ये सर्टिफिकेट है आपका, यानी किसी फ़र्स्ट ईयर परीक्षा का सर्टिफिकेट कोर्स। और जब सेकंड ईयर में जाएँगे तो डिप्लोमा कोर्स, थर्ड ईयर में जाएँगे तो डिग्री कोर्स, और फोर्थ यदि आप कंटिन्यू करते हैं इसी को स्नातक अपने यूजी क्लास को, तो उसमें ऑनर्स विथ रिसर्च की उपाधि आपको मिलेगी। बीए, बीएससी, बीकॉम जो भी आप कर रहे हैं, बीकॉम ऑनर्स, बीए ऑनर्स या बीएससी ऑनर्स विथ रिसर्च, इस तरह की उपाधि मिलेगी। तो आपको न्यू एजुकेशन पॉलिसी के माध्यम से या राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो लागू हुई है 2020, उसके अनुसार आपको अपनी तैयारी करनी है। अगली बार मैं आपसे इतिहास विषय में कैसे तैयारी करनी है और किस तरह से उसको याद रखना है, इस विषय पर चर्चा करेंगे। मैं समझता हूं आज के लिए इतना काफी है। आपने इस वीडियो को पूरा अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।